नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस gharelu khabar चैनल में। दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो में बताऊंगी कि प्रदोष व्रत क्या है, प्रदोष व्रत कितने होते हैं तथा प्रदोष व्रत करने के फ़ायदे क्या हैं। इसके लिए आपको मेरा पूरा वीडियो अंत तक सुनना होगा और आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, बहुत से लोग जानते होंगे कि प्रदोष व्रत क्या है और कब आता है, लेकिन जो लोग नहीं जानते उनको तो जानकारी पसंद आएगी। हर महीने के दोनों पक्षों में शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष व्रत रखा जाता है। अलग-अलग दिन पड़ने वाले प्रदोष की महिमा अलग-अलग होती है। सोमवार का प्रदोष, मंगलवार को आने वाला प्रदोष और अन्य बार को आने वाला प्रदोष, सभी का महत्व है और लाभ सबका अलग-अलग है। प्रदोष को प्रदोष कहने के पीछे एक कथा जुड़ी हुई है। संक्षेप में यह है कि चंद्र को क्षय रोग था, जिसके चलते उन्हें मृत्यु तुल्य कष्ट हो रहा था। भगवान शिव ने उस दोष का निवारण कर उन्हें त्रयोदशी के दिन पुनः जीवन प्रदान किया, अतः इसलिए इस दिन को प्रदोष कहा जाने लगा। प्रत्येक माह में जिस तरह दो एकादशी होती है, उसी तरह दो प्रदोष भी होते हैं। त्रयोदशी को प्रदोष कहा जाता है। प्रदोष काल में उपवास रखा जाता है और सिर्फ हरे मूंग का सेवन करना चाहिए, क्योंकि हरा मूंग पृथ्वी तत्व है और मंदाकिनी को शांत रखता है। दोस्तों, प्रदोष व्रत रखने से आपका चंद्र ठीक होता है, अर्थात शरीर में चंद्र तत्व में सुधार होता है। माना जाता है कि चंद्र के सुधार होने से शुक्र भी सुधरता है और शुक्र से सुधरने से बुध भी सुधर जाता है, मानसिक बेचैनी खत्म होती है। तो आइए जानते हैं कौन से दिन को कौन सा प्रदोष पड़ता है और उससे उसके करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, जो प्रदोष रविवार के दिन पड़ता है उसे रवि प्रदोष कहते हैं। इस दिन नियम पूर्वक व्रत रखने से जीवन में सुख, शांति और लंबी आयु प्राप्त होती है। रवि प्रदोष का संबंध सीधा सूर्य से होता है, अतः चंद्रमा के साथ सूर्य भी आपके जीवन में सक्रिय रहता है। सोमवार को त्रयोदशी तिथि आने पर इसे सोम प्रदोष कहते हैं। यह व्रत रखने से इच्छा अनुसार फल की प्राप्ति होती है। जिसका चंद्र खराब असर दे रहा है उनको तो यह प्रदोष व्रत जरूर नियम पूर्वक रखना चाहिए। मंगलवार को त्रयोदशी तिथि आने वाले को भौम प्रदोष कहते हैं। इस दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से मुक्ति पाई जाती है व्रत रख करके। इस दिन प्रदोष व्रत विधि पूर्वक रखने से कर्ज से भी छुटकारा मिल जाता है। बुधवार को पड़ने वाले त्रयोदशी तिथि को सौम्यवारा प्रदोष भी कहा जाता है। यह शिक्षा एवं ज्ञान प्राप्ति के लिए किया जाता है। साथ ही साथ यह जिस भी तरह की मनोकामना लेकर किया जाए उसे पूर्ण करता है। यदि आप में इष्ट प्राप्ति की इच्छा है तो यह प्रदोष जरूर करें। गुरुवार को पड़ने वाले प्रदोष को गुरुवारा प्रदोष कहते हैं। इससे आपका बृहस्पति ग्रह शुभ प्रभाव तो देता ही है, साथ ही साथ इसे करने से पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। शुक्रवार को पड़ने वाले त्रयोदशी तिथि को भृगुवारा प्रदोष कहा जाता है। जीवन में सौभाग्य की वृद्धि हेतु यह प्रदोष किया जाता है। सौभाग्य है तो धन और संपदा स्वतः ही मिल जाती है। इससे जीवन में हर कार्य में सफलता मिलती है। शनिवार को पड़ने वाले प्रदोष को शनि प्रदोष कहा जाता है। शनि प्रदोष को करने से पुत्र की प्राप्ति होती है। अक्सर लोग इसे हर तरह की मनोकामनाओं के लिए और नौकरी में पदोन्नति की प्राप्ति के लिए इस व्रत को करते हैं। दोस्तों, रवि प्रदोष, सोम प्रदोष व शनि प्रदोष के व्रत को पूर्ण करने से अति शीघ्र कार्य सिद्धि होकर अभिष्ट फल की प्राप्ति होती है। सर्व कार्य सिद्धि हेतु शास्त्रों में कहा गया है कि यदि कोई भी 11 अथवा एक वर्ष के समस्त त्रयोदशी के व्रत करता हो तो उसकी समस्त मनोकामनाएं अवश्य और शीघ्रता से पूर्ण होती है। तो दोस्तों, ये थी मेरी प्रदोष व्रत की बारे में विशेष जानकारी। आशा करती हूँ कि वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.